कबटी में सबसे important चीज होती है प्लेयर्स के बीच में combination होना और कबटी वर्ल्ड में अगर हम combination की बात करें तो सबसे पहले जिस duo का नाम आता है वो है सूमो का यानि सुरिंदर नाडा और मोहित छिलर का इस वीडियो में हम बात करेंगे सुरिंदर नाडा और मोहित छिलर के duo और उनके combination के बारे में सो बिना किसी देरी के let's start प्रो कबटी का पहला सीजन 2014 में हुआ था और उससे पहले हुआ था एक auction इस auction ने सभी प्लेयर्स को अपनी debut टीम दी थी नैशनल्स में मोहित छिलर का सबसे अच्छा performance रहा था इसलिए यू मुमा ने auction में उसे अपनी टीम में ले लिया हाला कि सुरिंदर नाडा उस वक्त auction में नहीं था वो तो बाद में मंगया गया था जैसे जैसे सीजन वन चलता गया वैसे वैसे सुरिंदर नाडा और मोहित छिलर की जोड़ी तगड़ी होती गई सुरिंदर नाडा को लोग ankle hold specialist के नाम से जानने लगे लेकिन unfortunately सीजन वन में यू मुमा जीत नहीं पाई लेकिन सुरिंदर मोहित की ये जोड़ी ने सब के मन में चाप छोड़ दी थी सब समझ गये थे कि ये combination बहुत खतरनाक होने वाला है जब भी ये लोग defense करते हैं तब एक को पहले से ही पता होता है कि दूसरा कब tackle करेगा दोनों इशारों में एक दूसरे से communicate करते हैं और रेडर को दबोच लेते हैं इसका perfect example हमें दिखाई दिया था season 2 के final में season 1 की हार को पीछे छोड़के यू मुमा उसी टीम के साथ और नए जोज के साथ फिर से mat पे उतरी थी सारे टीम को हराते हराते यू मुमा पहुची फाइनल तक और वहाँ पर उनका इंतिजार कर रही थी मंजीत छिलर की बेंगलूरू बुल्स बेंगलूरू बुल्स के स्टार रेडर थे अजे ठाकुर लेकिन डिफेंस के तगड़े कॉम्बिनेशन से मुहिट छिलर ने चेन टैकल कर करके अजे ठाकुर को खामुश रखा इस match से हमें पता चला कि कबड़ी में कॉम्बिनेशन होना कितना ज़रूरी है सीजन 2 में यू मुंबा को जीत दिलाने के बाद आया सीजन 3 लेकिन सीजन 3 से पहले कई सारे प्लेयर्ज ने नई टीम चुनी थी लेकिन यू मुंबा में से कोई बाहर नहीं गया जाहिर सी बात है यू मुंबा जैसी टीम छोड़ेगा कौन सीजन 2 की शुरुवात भी सुरिंदर और मोहित के कॉमिनेशन के साथ हुई थी लेकिन यहाँ पर आया कहानी में एक ट्विस्ट लीक के दोरान एक मैच के वक्त सुरिंदर नाड़ा और मोहित छिलर को एशेन गेम्स खेलने जाना था और इन दोनों की घहर मउझूदगी में यू मुंबा की सब्स्टिट्त्स को मौका मिला अपना जल्वा दिखाने था क्याँए कि जैसे सुरिंदर और मोहित का कॉमिनेशन है वैसी फ़जल और मोहित का कॉमिनेशन बने तब लोगों को लगने लगा कि फजल अत्रा चली सुरिंदर नाड़ा से अच्छा कॉम्बिनेशन बना लेता है लेकिन सीजन 3 के फाइनल में ये गलत फैमी भी दूर हो गई फाइनल्स में एक ऐसा वक्त आया जब यूं मुंबा को पॉइंट्स की सक्स जरूरत थी उस वक्त सुरिंदर नाड़ा सबस्टिटूट करके अंदर आये और सुरिंदर और मोहित सिर्फ दोनों ने मिलके एक सूपर टैकल किया था और सब को बता दिया था कि सुरिंदर और मोहित जैसा कॉम्बिनेशन और कही देखने को नहीं मिलेगा उसके बाद आता है सीजन 4 लेकिन सीजन 4 से पहले एक आउक्षन होने वाला था इस आउक्षन से कई फ्लेयर्स को नई नई टीम में मिली इसलिए सीजन 4 में सुरिंदर नाड़ा और मोहित जिलर की जोड़ी हमें दिखाई दी बेंगलूरू बुल्स में ये दोनों अपनी टीम के फर्स्ट प्रियारिटे डिफेंडर्स थे फिर उसके बाद आता है 2016 कबड़ी वर्लकप प्रो कबड़ी लीग में एक एक टीम एक एक शहर को रिप्रेजन करती है लेकिन वर्लकप में पूरे देश को रिप्रेजन करना था वर्लकप की टीम में सुरिंदर नाडा और मोहिच छिलर दोनों सिलेक्ट हुए लेकिन जब वर्लकप स्टार्ट हुआ तब हमने देखा कि इंडिया अपने अलग-अलग कॉंबिनेशन आजमा रहा है पहली मैच में हमने देखा कि मोहिच छिलर और धरमराच चेरलादन कॉर्नर संभाल रहे हैं और धीरे-धीरे कॉंबिनेशन बदलते-बदलते आखरी मैच में हम देखते हैं कि सुरिंदर नाडा और संदीप नर्वाल कॉर्नर संभाल रहे हैं लेकिन यहाँ पर भी हिस्ट्री रिपीट हुई, फाइनल्स खेलते वक्त एक ऐसा वक्त आया, जब भारत को पॉइंट्स की सक्थ जरूरत थी, अब जैसे प्रो कबड़ी सीजन 3 में सुरिंदर नाडा सबस्टिटीट करके आये थे, वर्ल्ल कप में मोहिच छिलर सबस्टिट करके अंदर आये, और फिर से दोनों ने मिलके एक सूपर टैकल किया, कसम से एपिक मुमेंट था वो, इरान की टीम को हरा कर इंडियन टीम ने वर्ल्ल कप हासिल किया, और इंडिया का नाम रोशन किया, फिर आता है सीजन 5 का आउक्षन, सीजन 5 में चार नई टीमें आ रही है सीजन 6, लेकिन सीजन 6 से पहले हम कबड़ी फैंस को एक साइड न्यूज मिली, जी हाँ, सुरिंदर नाडा और मोहित छिलर का डूओ अलग हो गया है, सुरिंदर नाडा है हरियाना स्रिलर्स में, जबकि मोहित छिलर आ गया है जैपुर पिंग पैंथर्स में, अनुप की छत्रचाया में, अब देखना ये है कि एक दूसरे की खिलाफ वो कैसे खेल लेते हैं, सो गैस ये थी एक छोटी सी वीडियो सुरिंदर नाडा और मोहित छिलर के कॉंबिनेशन के बारे में, बेशक ही अब तक का सबसे तकड़ा कॉंबिनेशन है, लेकिन अफसोस की सीज अलगा तो प्लीज इसे लाइक कर देना, एम करते हैं, तीन सो लाइक के लिए, साथी में फ्यूचर में और ऐसे वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, मैं वेदान परिद्या मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए, बाई झाल झाल झाल